Hello student, I am M K tyagi और बात करने वाले हैं class twelve subject physics, chapter हो गया आपका रे ऑप्टिक्स, ठीक है। इसके एक शानदार टॉपिक की जिसका नाम है prism. ओके, तो there are some important points related to prism. First is definition. In first point we talking about definition and basics of prism. Second point is refraction by a prism, and this point also divided in three parts. In first part we deal with angle of deviation. In second point minimum deviation and graph between minimum deviation and angle of incidence. And third point we talking about derivation of refractive index of prism material. Done. Next major topic is dispersion by a prism. Next one angular dispersion and dispersion power. Okay, तो जो prism हमारा एक टॉपिक है, बड़ा टॉपिक है, इसमें हम इन पॉइंट्स पर पॉइंट बाय पॉइंट बात करने वाले हैं। ओके, तो फर्स्ट पॉइंट में हम बात करेंगे डेफिनेशन की। ओके, तो देखिए डेफिनेशन ऑफ prism क्या कहती है definition. A solid object like glass और plastic with ends that are parallel and of the same size and shape, right? A solid ob-, object with ends that are parallel and of the same size and same shape, and the end with side whose opposite edges are equal and parallel. तो देखिए ये है एक ज्योमेट्रिकल सिंबल prism का, ठीक, और ये हो गया उसका क्रॉस सेक्शन। अब इन बातों को जरा एक बार ढंग से देखते हैं क्या इसका मीनिंग है। अगर तुम्हारे याद होगा, तुमने prism देखा होगा, चलो मैं तुम्हें कोशिश करता हूँ prism को दिखाने की। देखिए ये जो हमें डायग्राम में पिक्चर नजर आ रही है A B C, A B C, ये हमने यहाँ prism में एक रेड कलर से इंडिकेट की हुई है, ठीक है। इसका एक फेस तुम्हें नजर आ रहा होगा, ग्रीन फेस, ये हो गया आपका A B E and D, done. ये जो येलो फेस नजर आ रहा है, येलो फेस, ये कौन सा है? ये है आपका ए सी एफ डी, ठीक है। तो देखिए लाइट ग्रीन फेस से पास होगी ऐसे और येलो से बाहर आ जाएगी। तो किस किस से रिफ्रैक्शन, इससे हुआ है, इससे हुआ है। तो ये जो फेजें हैं, ये और ये फेस, सॉरी, ये जो दो हमारे फेस हैं, इसी को हम क्या बोल लेंगे, रिफ्रैक्टिंग सरफेस। ओके, तो जैसे यहाँ पर है ए बी ई डी, तो इनसे रिफ्रैक्शन हो रहा है, तो इसी को हम बोलेंगे refracting surface. Similarly yellow colour जो है, येलो कलर वाला फेस नजर आ रहा है जो है ए सी एफ डी, इससे भी रिफ्रैक्शन होगा, तो इन दोनों को हम बोलते हैं रिफ्रैक्टिंग सरफेस। ओके, अब देखिए, एक ग्रीन एक येलो, इनके बीच जो एंगल बन रहा है, ये एंगल, इसी को बोलते हैं हम एंगल ऑफ prism, जैसे हमने यहाँ दिखाया हुआ है ए। तो angle B A C, B A C, ये हो जाएगा आपका एंगल ऑफ prism, ठीक है। अगर हम एक्सप्लोर करते हैं देखो इसके डायग्राम को, तो क्या हमें एक बिल्कुल क्लियर पिक्चर नज़र आ जाती है। कितनी फेसें हैं, one two three four five, okay. अब देखिए यही डायग्राम का हम हमेशा prism इसी डायग्राम का हो ये कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये एक कॉमन शेप है जो हमें अक्सर लैब में मिल जाया करती है, ठीक। ये एक्सप्लोर हो गया, ये अलग-अलग हमने इसको फेस से दिखा दिया है। बात समझ में आई क्या? और अगर हम इसे किसी और हरे एंगल से भी देखना चाहें तो ये कुछ ऐसा हो जाया करता है। I hope ये बात prism की जो बनावट है, इसका जो कंस्ट्रक्शन है, इसकी जो, अम, कैसा होता है, हमारे दिमाग में इसकी कुछ इमेज बन गई होगी। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो जैसा मैंने अभी बताया था, ये आपका जो सरफेस है ए बी ई डी ये और ए सी एफ डी, इन दोनों को हम क्या बोल देंगे, refracting surface. Angle A B C भी बताया था, A B C angle of prism हो जाएगा, है ना। और जो तुम्हारा ये वह, ये होता है ये डी एफ ई और ये आपका ए बी सी, इसको बोल देते हैं बेस ऑफ prism. ओके, और ये जो एक अलग ट्रायंगल बनाया हुआ, अमूमन हम जब prism की बात करेंगे इस ही को बनाते हैं। तो ये रियलिटी में क्या है, क्रॉस सेक्शन ऑफ prism है। अब बात आती है क्रॉस सेक्शन क्या होता है, चलो एक बार अब इसको भी देखते हैं क्रॉस सेक्शन से क्या मीनिंग है। देखिए क्रॉस सेक्शन क्या है, हमारे सामने एक ये भी ट्रायंगल है, ये भी ट्रायंगल है। तो जब हम इस ट्रायंगल को ब-, बनाया करते हैं तो उस समय हमारा मीनिंग होता है कि prism हमने ऐसे रखा हुआ है, और रियलिटी में है कैसे, देखो ऐसा था ये। बात समझ में आई क्या? तो अगर तुम्हें एक ट्रायंगल नज़र आ रहा है, सिर्फ ट्रायंगल, तो उसका मीनिंग क्या होगा, ये कि तुम्हें सिर्फ ये जो रेड वाला फेज है, या तुम इसको ब्लू भी बोल सकते हो, ये वाला शेप है, तुम्हें सिर्फ ये शेप नज़र आ रहा है। तो क्रॉस सेक्शन से क्या मतलब था, बात समझ में आ गई होगी। अब देखो इधर से लाइट आएगी ऐसे इंसिडेंट रे, तो टेक्निकली वो यहाँ नहीं आएगी, तो वो किस फेस पर आएगी, वो इस येलो फेस पर आएगी, जो हम अपने इस डायग्राम में नहीं दिखा सकते, ठीक है। तो इस येलो फेस से आएगा, इससे रिफ्रैक्शन होगा, और उसके बाद ये जो दूसरा सरफेस है इससे रिफ्रैक्शन होगा। अब ये सरफेस और दूसरा ये सरफेस हमें इस ट्रायंगल वाले, अ, डायग्राम में नज़र नहीं आता है। तो जब भी हम ये, अ, prism को ऐसे बनाएँगे तो तुम्हें समझना होगा कि इसका एक सरफेस पीछे तक गया हुआ है और ये भी पीछे तक, जैसे देखो ये है। ओके, तो अब I hope ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी।
तो ये सारी चीज़ें थी तुम्हारी prism से रिलेटेड, इसकी डेफिनेशन हो गई है और किसको क्या बोलते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि इन सारी चीज़ों को तुम याद रखोगे। और जो नेक्स्ट बातें हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में करने वाले हैं, जिसमें हमारा टॉपिक रहेगा रिफ्रैक्शन बाय ए prism. तो इसको पढ़ना, फिर देखते हैं। Okay student, bye.